Hello students, how are you? Let us write an application for sick leave. ये आपको स्क्रीन के ऊपर एप्लीकेशन दिखाई दे रही हैं। एक ये ऊपर लिखी हुई है, ये अंग्रेजी में है और ये है हिंदी में। तो ये उन बच्चों के लिए है जो थोड़ा सा स्लो लर्नर हैं, जो धीरे सीखते हैं। आप कहीं स्कूल में पढ़ते हो तो बीमार हो जाते हो, तो बीमार होने पर आपको एप्लीकेशन लिख करके देनी होती है स्कूल में छुट्टी लेने के लिए। तो ये उसी के बारे में है। तो मैं आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों के बारे में एक साथ बताऊंगा, आप इसको ध्यान से सुनना और समझना। तो सबसे पहले मैं आपको हिंदी वाली बता देता हूँ। जैसे लिखा हुआ है, बीमार होने पर छुट्टी लेने के लिए प्रार्थना पत्र। ये बीमार होने पर, बीमार में आप कुछ भी हो सकते हो, आपको सिर में दर्द हो गया, आपको बुखार हो गया, आपके पैर में दर्द हो गया, और कोई बीमारी हो तो आप उसी तरह कोई भी बीमारी हो चाहे, तो ये है बीमार होने पर छुट्टी लेने के लिए प्रार्थना पत्र। छुट्टी एक दिन की हो, चाहे दो दिन की, चाहे पाँच दिन की, वो आप नीचे लिखोगे। तो कैसे शुरू करते हैं हम? सबसे पहले यहाँ लिखेंगे सेवा में। क्या लिखेंगे इधर? सेवा में मुख्य अध्यापक जी। मुख्य अध्यापक, मुख्य और अध्यापक को मैंने अलग अलग कर दिया, जबकि बड़ी क्लासों में मुख्य और अध्यापक ये ए है ना, इसको हटा करके इस ए को आ में बद, आ की मात्रा में बदल दिया जाता है। लेकिन छोटी क्लास के लिए ये पत्र है, इसलिए मैंने मुख्य अध्यापक को अलग अलग कर दिया, मुख्य अलग कर दिया और अध्यापक अलग कर दिया, ताकि छोटे बच्चे इसको आसानी से लिख लें। मुख्य अध्यापक जी, A M school, A M school, A M से आप कुछ भी बना सकते हो, आदर्श मिडल स्कूल या और कुछ बना सकते हो। और नीचे जहाँ पर वो स्कूल है, ये महम मैंने इसलिए लिखा है कि ये छोटे बच्चों को लिखने में आसानी रहती है। और यहाँ लिखेंगे फिर हम श्रीमान जी, मैं आपके स्कूल में पहली कक्षा में पढ़ता हूँ। यदि कोई बच्चा दूसरी कक्षा में पढ़ता है तो यहाँ पहली की जगह क्या लिख देगा? दूसरी। मैं आपके स्कूल में दूसरी कक्षा में पढ़ता हूँ। अगर कोई बच्चा तीसरी कक्षा में पढ़ता है तो यहाँ पर क्या लिख देगा? तीसरी। मैं आपके स्कूल में तीसरी कक्षा में पढ़ता हूँ।
मैं बीमार हूँ। इस बीमार की जगह आप ये भी लिख सकते हो, मेरे सिर में दर्द है, मेरे पेट में दर्द है, मुझे बुखार है, या कोई और बीमारी है, आप वो भी लिख सकते हो। कृपा करके कृपा करके मेरी एक दिन की छुट्टी हो तो एक दिन लिखें, दो दिन की हो तो दो दिन की लिखें, तीन दिन की हो तो तीन दिन की, पाँच दिन की हो तो पाँच दिन की। कृपा करके मेरी तीन दिन की छुट्टी मंजूर करें। या ऐसे भी लिख सकते हैं, कृपा करके मुझे दो दिन की छुट्टी दें। मैं आपका आभारी हूँगा या मैं आपका आभार मानूँगा। और नीचे आपका शिष्य। शिष्य से पहले मैंने आज्ञाकारी नहीं लिखा, क्योंकि आज्ञाकारी भी बड़ा हो जाता है लिखने में। तो आपका आज्ञाकारी शिष्य, जिसको ये शिष्य नहीं लिखना है वो आपका छात्र भी लिख सकता है यहाँ पर शिष्य को छोड़कर। आपका छात्र, कक्षा प्रथम या कक्षा दूसरी या कक्षा तीसरी, और रोल नंबर जितना भी हो आपका आठ, दस, बीस, पंद्रह जो भी है, और इस साइड में यहाँ पर क्या लिखोगे, तारीख। तो ये तो था आपका हिंदी में प्रार्थना पत्र। अब इंग्लिश का आ जाओ, application for sick leave. Application माने प्रार्थना पत्र, फॉर माने के लिए, sick leave माने बीमारी की छुट्टी के लिए, बीमार, सिक माने क्या होता है बीमार, लीव माने छुट्टी, बीमारी की छुट्टी के लिए प्रार्थना पत्र। तो अंग्रेजी में यहाँ सेवा, सेवा की जगह क्या लिखते हैं, टू। यहाँ पर सेवा में लिखा हुआ है, अंग्रेजी में क्या लिखेंगे, टू। उसके बाद मुख्य अध्यापक की जगह पर क्या लिखा, द हेडमास्टर. मुख्य अध्यापक को अंग्रेजी में क्या कहते हैं, द हेडमास्टर. उसके बाद ए एम स्कूल लिखा हुआ है तो यहाँ भी ए एम स्कूल। फिर जो भी शहर का नाम है वो यहाँ लिखा हुआ है मैम, तो यहाँ भी वही लिखा हुआ है। श्रीमान जी को अंग्रेजी में क्या कहते हैं, सर। फिर आई स्टडी, आई माने मैं, स्टडी माने पढ़ता हूँ, I study मैं पढ़ता हूँ, इन, इन माने में, फर्स्ट क्लास, फर्स्ट माने पहली, दूसरी में हो तो सेकंड क्लास, तीसरी में हो तो थर्ड क्लास। मैं तीसरी क्लास में पढ़ता हूँ, इन योर स्कूल, आपके स्कूल में। मैं आपके स्कूल में पहली कक्षा में पढ़ता हूँ। I am ill, I am ill, I माने मैं, इल माने बीमार, या इल की जगह आप सिक भी लिख सकते हो। I am sick, मैं बीमार हूँ। एम माने क्या होता है, हूँ। काइंडली, काइंडली का क्या होती है हिंदी, कृपा करके, या कृपा करके को अंग्रेजी में क्या कहते हैं, काइंडली। ग्रांट माने मंजूर करना, काइंडली ग्रांट मी, मी माने मुझे, टू डेज दो दिन की, लीव माने छुट्टी, कृपया मुझे दो दिन की छुट्टी मंजूर करें। यहाँ तीन दिन की लीव नहीं तो टू की जगह क्या लिख दोगे, थ्री।
पाँच दिन की हो तो फाइव डेज़। फिर मैं आपका आभारी हूँगा, मैं की अंग्रेजी I shall be, be shall be माने हूँगा, थैंकफुल माने आभारी, टू you, to you माने आपका, मैं आपका आभारी हूँगा। और आपका शिष्य, yours pupil, yours pupil, pupil mean क्या होता है? शिष्य, योर्स प्यूपिल। नीचे अपना नाम लिख दो जो भी हो, फिर यहाँ पर क्लास लिखो जो भी है, फिर रोल नंबर और इधर डेट। तो इस प्रकार आप लोगों ने ये हिंदी और अंग्रेजी में छोटे छोटे पत्र लिखने सिखाए। आओ इसको दोबारा पढ़ते हैं एक बार जल्दी। To the headmaster A M school Meham, sir I study in first class in your school, I am ill, kindly grant me two days leave, kindly grant me two days leave, I shall be thankful to you, yours pupil Kamal, class first, roll number eight, date, इधर डेट लिखनी। तो इस प्रकार आप इन दोनों पत्र को ये हिंदी वाली कॉपी में और ये इंग्लिश वाली कॉपी में लिखोगे और इसको याद करोगे। जय हिंद।